नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Povikem oz ointment के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, Povikem oz ointment आती है एल्कम कंपनी की, पंद्रह ग्राम की ट्यूब होती है ये और इसका एम आर पी पचासी रुपये है। लेकिन दोस्तों ये एक जेनरिक प्रोडक्ट है तो आपको कम प्राइस में मिल सकती है। इसमें होता है povidone iodine and ornidazole ointment. तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजर्स की, किस काम में इस्तेमाल की जाती है। दोस्तों इसका उपयोग जख्म घाव को सुखाने के लिए किया जाता है, जैसे कि अगर कोई खरोंच वगैरह लग गई है या फिर कोई बड़ा घाव हो गया है उसको सुखाने के लिए किया जाता है। साथ ही साथ स्पेशली इसको उस घाव को ठीक करने के लिए किया जाता है जिसमें पस वगैरह पड़ने वाली होती है या फिर इसमें मवाद बह रही हो, उसमें ज़्यादातर इसका इस्तेमाल किया जाता है ताकि मवाद वगैरह ना हो। साथ ही साथ इसका आप घरेलू इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जैसे कि कोई खरोंच लग गई है, कोई कट वगैरह लग गया है या फिर चोट लग गई है, उसमें खून आ रहा है, तो आप छोटे मोटे काम में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ इसका उपयोग कोई एक्सीडेंट वगैरह हो गया है, उसके बाद टांके वगैरह आ गए हैं या फिर कोई बड़ा घाव हो गया है तो उसको सुखाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन दोस्तों इसको डायरेक्ट ऐसा नहीं कि बड़ा जख्म हो गया आपने इसको ऐसे ही लगा दिया, ऐसा नहीं है, डॉक्टर ही इसको इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। छोटे मोटे खरोंच वगैरह के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जले पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कटे हुए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन बड़ा घाव है तो उसको डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए। अगर टांके वगैरह आते हैं तो टांके वगैरह लगाने के बाद इसको लगाया जा सकता है, ठीक है, सुखाने के लिए। साथ में मेडिसिन होती है, सूखने वाली गोलियां वगैरह होती हैं, एंटीबायोटिक होते हैं, उनको भी दिया जाता है। तो आप इसे बड़े घाव पे नहीं इस्तेमाल करना, छोटी मोटी खरोंच वगैरह पे लगा सकते हैं। ये एंटीबायोटिक के रूप में बढ़िया काम करती है और ये इन्फेक्शन को बढ़ने नहीं देती है और मवाद वगैरह भी नहीं बनने देती है उसमें, जख्म में। अगर फोड़ा वगैरह है तो उसको जब उसका चीर फाड़ हो जाता है तो उसको सुखाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको आप इस वैसे भी लगा सकते हैं, पट्टी जब करते हैं तब भी इसको बैंडेज वगैरह करते हैं तब भी इसको लगा के फिर ऊपर से पट्टी भी बांध सकते हैं। एक बार इस्तेमाल करने से पहले आप एक बार डॉक्टर को ज़रूर सलाह ले लेना, अपनी मर्ज़ी से नहीं इस्तेमाल करना। हो सकता है किसी किसी को एलर्जी भी कर जाती है कोई कोई दवाई, तो आप इस्तेमाल करने से पहले फार्मासिस्ट की या फिर डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लेना, ठीक है। इसको आप दो बार दिन में लगा सकते हैं और लगातार इसका एक हफ़्ते से दस बारह दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं और जितने दिन आपके डॉक्टर बताएं उतने दिन इसका इस्तेमाल करना चाहिए। और इसको लगाने से अगर आपको जलन होती है या फिर खुजली होती है उस जगह पे या फिर दाने निकलते हैं, रेडनेस आती है, तो आप इसे बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा। धन्यवाद।